कि कहाव 누ी में काका बाबा का साथ नहीं बर और यह कहावत राजस्तान की राज़िती में एकदम लेखाव होने स्पावा apparent या करें तो पार्टी अब तक उमीदवारों की दोस जारी कर चुकी है अपसी षजारी होने बाद उमीद्वारों के चैयन को लेकर बीजेपी कारकरता बिफर गए और पार्टी का जम कर विरोध कर रहे हैं कई जगों पर तो यह विरोध प्रदर्शन हिंसक भी हो गया है कारकरताओं का जादा विरोध जैपूर रासंबंद चितोड़ गड़ अलवर बूंदी बीकाने सडकों पर उतराये हैं बहरे प्रतियाश्ची को टिकट देने से नाराज कारकरताओं ने विरोध प्रदर्शन किया उन्होंने इस्थाने उमीद्वार को टिकट देने की मांग की है कांकरोली रोड में स्थित बीजेपी का रहले में गुसकर तोड़ फोड की और चुनावी सामगरी भी पाड़ नाराज कारकताओं ने बीजेपी दपसर के बाहर देरा भी डाल दिया है वहीं बात करें तोड़कर की तो यह सबसे ज्यादा हिंसक विरोध प्रद प्रदेश अध्यक्ष के घर पत्राओं इधर सांगानेर विधायक अशोग लोहाटी का टिकेट कटने के बाद उनके समर्थकों ने बीजेपी काराले के बाहर विरोध प्रदर्शन किया समर्थकों का कहना है कि छेत्र में बाहरी लोगों को किसी भी सूरत में बरदाश नह गया है वहीं विधानसबाद सीट से रामलाल शर्मा को टिकेट दे जाने का विरोध बीजेपी के बरिष्ट नेता डॉक्र श्रवण बराला कर रहे हैं डॉक्र श्रवण बराला ने निर्दलिये चुनाव लड़ने का एलान किया है वहीं अलवर्ण शहर में संजेश शर्म मैं सब्सक्राइब सब्सक्राइब नाराज मुत्रा है इधर अगर बात करें कोटा की तो कोटा दक्षिन से संदीप शर्मा को टिकेट दिया गया है इसके बाद इस्तानिय वीजेपी नेता विकास शर्मा के कारेकरताओं में नाराजगी है विकास शर्मा के समर्थकों ने तल वंडी चोराय पर संदीप शर्मा गो बैक के नारे महाविर राका विकानेर भाजपा में कददावर्ण ली था है और कोरोना के वक्त उन्होंने शहर में अपनी सेमाये देकर जनता के दिलों में जगय बनाई थी हाली में भाजपा की परिवर्तन ग्यात्रा के दोरान भी राका ने अपनी ताकत का प्रदशन किया ऐसे में उन्हें और उनके समर्थकों को टिकेट मिलने की पूरी उमीद थी लेकिन सिद्धी कुमारी के नाम की घोशना होते ही उनके खेमे में मायूशी चा गई अब उनकी टीम के सदस्य से मांग कर रहे हैं कि पार्टी विकानेर पूर्व की टिकेट बदने गौरत कलव है कि आगा में राजस्तान विदानसवा चुनाओं के लिए भाजपा की 41 समिद्वारों की पहली सूची से भी पार्टी के कई सदस्यों में ऐसंतोष फैल गया था जो केंद्रे नेतुरत की निर्ने लेने की प्रिक्रिया से खुद को अलग थलग महसूस कर रहे पहली सूची जारी होने के बाद कई के नेतां ने फ़िरोध प्रदिस्शन किया विए deed लेकिन बीजेफी में आपसी अन्बन का दौर जारी है पार्टी में तनाव का माहल यहां पार्टी के नेता ही पार्टी के खिलाव प्रद्रशन कर रहे हैं इस तनाव का क्या असर पड़ता है चुनाव पर ये तो आने वाला समय ही बता पाएगा खलाल के लिए इतना ही नमस्तार